अब सूपर सेटेर्डे के बाद सूपर संडे की बारी आ गई है यानि सूपर संडे के दिन एक बार फिर से आप लोगों को बहुत सारे interesting matches देखने को मिलेंगे सूपर संडे में एक ऐसी टीम भी मुकाबला खेलने उतरने वाली है आज जो बीते दिन उतरी और उसका हाल बहाल हो गया इसके लावा ऐसी टीमें भी हैं जो जीत के साथ अपनी दावेदारी को मजबूत करना चाती है आज प्रो कबड़ी लीग में दो तगड़े मैच होने हैं पहला मैच जो है वो है पुनेरी पल्टन और बंगाल वार्यर्स के बीच जबकि दूसरा जो मैच है वो बेंगलूरू बुल्स और यूपी योद्धा के बीच खेला जाना है खेर मैच की बात करेंगे लेकिन उससे पहले थोड़ी सी आप लोगों के काम की बात कर लेदा हैं इस बड़ी सी स्क्रीन पर भी आपको देख रहा होगा आप विंजो एप पर जाकर सौस से ज़ादा गेम्स खेल सकते हैं जो कि 12 भाशाओं के अंदर हैं खास चीज़ तो यह है कि यहाँ पर रमी हो, पोकर, फ्री फायर जैसे धेर सारी गेम्स मौजूद हैं इसके लावा एक नया फीचर भी आया है फैंटेसी वार जहाँ पर आपको एक्सपर्ट की बनी बनाई टीम मिल जाएगी और आप इसमें से किसी भी टीम को अपनी टीम बनाईए और उस टीम के साथ खेलते जाईए अब बताईए है ना एक आम का फीचर तो फटाक से इस आप को डाउनलोड कर लिजे और जाकर इसके अंदर खेलिए चलिए अब बात करते हैं मुकाबलों की सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं पुनेरी पल्टन की टीम के साथ इसके फैंस भी इस टीम को हमेशा सपोर्ट करते हैं पुनेरी पल्टन और उनकी टीम के सफर की बात करें तो टीम की शुरुआत इस सीजन बेहद ही खराब अंदाज में हुई थी अपने पहले ही मैच में दबंग दिल्ली के हाथो इस टीम को 30-41 यानी 11 पॉइंट से बड़ी हार जेलनी पड़ी थी अगले मैच में टीम ने वापसी की और रोमांचक मैच में तेलगू टाइटन्स को महस एक पॉइंट यानी 34-33 से हरा दिया उसके बाद टीम ने मोमेंटम खोया और एक के बाद एक तीन लगातार मैच गवा थी पहले पटना पाइरेट से उना 38-27 से हारना पड़ा फिर तमिल थलाईवाज ने 36-26 से हरा आया और उसके बाद पवन सहरावत की बेंगलूरू बुल्स ने इस टीम को 44-29 से पठकनी दे दी इसके बाद आया वो मैच जिसमें पल्टन ने सबको चौका दिया गोयत ने सूपर 10 लगाया जबकि इनामदार ने मैच में 8 पॉइंट कमाई लेकिन अगले ही मैच में जैपूर पिंक पेंथर्स के हाथो टीम को फिर से हार का सामना करना पड़ा जैपूर ने इस टीम को 31-26 के अंतर से मात दी थी कुल मिलाकर बात ये है कि पुनेरी पल्टन ने इस सीजन में अब तक 7 मैच खेले हैं जिसमें उन्हें दो मैच में जीत मिली और 5 में हार का सामना करना पड़ा है पुने का कोई भी मैच अब तक टाई नहीं हुआ टीम 11 अंकों के साथ अभी बॉटम 3 में दिख रही है पुनेरी पल्टन के बाद अब बात करते हैं उस टीम की जिससे पुनेरी पल्टन की भिडंत होगा पिछले सीजन की चैंपियन बंगाल वारियर्स बंगाल ने इस सीजन की शुरुआत उसी नोट पर की जिस नोट पर उनने पिछले सीजन छोड़ा था पहले ही मैच में प्रदीप नर्वाल वाली यूपी योद्धा को 31-28 से शिकत दे दी अगले मैच में भी अच्छा प्रदेशन किया और गुजरात की टीम को 31-28 से हरा दिया बैक टू बैक जीत लेकिन इसके बाद पुणे की तरह बंगाल को भी तीन लगादार हार का सामना करना पड़ा पहले बैंगलूरू ने एक बेहत कड़े मुकाबले में बंगाल को 36-35 से राया और उसके बाद दबंग दिल्ली के हाथो टीम को 52-35 की एक बड़ी हार मिली टीम ने वापसी की जैबूर के खिलाफ 3-28 से मैच जीत भी लिया और 4 मैच में हार का सामना करना पड़ा है टीम के नाम अब तक कुल 17 पॉइंट्स है किन पर होगी नज़र? पहले बात पुनेरी पल्टनकी कर लेते हैं उनके लिए स्टार पर्फॉर्मर रहे है अलराउंडर असलम इनामदार इन्होंने इस सीजन अब तक 7 मैच में 32 रेट पॉइंट्स कमाया है इनसे ज़ादा रेट पॉइंट किसी और रेडर ने इस टीम में नहीं लिये इसके अलावा इनके नाम 11 टेकल पॉइंट्स भी हैं डिफेंडिंग के मामले में भी इनामदार तीसरे स्थान पर है इनामदार के अलावा मोहिद गोयत में 6 मैच के अंदर 31 रेट पॉइंट कमाया है और लगातार अच्छा कर रहा है वहीं पंकज मोहिद के नाम भी 5 मैच में 20 अंक है डिफेंडर्स की बात करें तो विशाल भारतवाज ने टीम के लिए सबसे अच्छा प्रजशन किया है उन्होंने अब तक 7 मैच में 15 पॉइंट्स अपने नाम किया है उनके अलावा अभिनेश नदराजन ने भी 6 मैच में 13 टैकल पॉइंट्स कमाया है बंगाल वाडियर्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा निगाएं उनके कप्तान मनिंदर सिंग पर जो टीम की पहचान बन गया है मनिंदर इस सीजन 7 मैच खेल कर 86 रेट पॉइंट्स कमा चुके हैं उनके लावा ओल राउंडर मुहमद नभी बक्ष भी शांदार खेल दिखा रहा है नभी बक्ष अब तक 32 रेट पॉइंट्स और 13 टैकल पॉइंट्स हासिल कर चुके हैं टीम के लिए उनसे ज़्यादा टैकल पॉइंट्स किसी ने भी नहीं कमाया है वहीं सुकेश हेगडे ने भी 6 मैच में 22 रेटिंग पॉइंट्स कमाया है अब बात डिफेंस की कर लेते हैं नभी बक्ष के लावा अबुजार मिगानी और दर्शन ने शांदार प्रजशन किया है दोनों ने 7 मैच खिले हैं और 12-12 अंक अपने नाम किया है इनके अलावा और कोई खिलाडी डिफेंस में जादा खास करता हुआ नहीं देखता अब बात दूसरे मुकाबले की बैंगलूरो बुल्स वर्सेज यूपी युद्धा बैंगलूरो बुल्स की बात करें तो ये सीजन अब तक उनके लिए बेहत शांदार तरीके से खटा है टीम लगातार अच्छा प्रजशन कर रही है और इस सीजन की टॉप टीम्स में से एक साबित हो रही है कप्तान पवन सहरावत टीम को फ्रंट से लीड करते दिख रहे है हाला कि टीम के शुरुआत इतने शांदार अंदास से नहीं हुई थी टीम को पहले ही मैच में यू मुंबा से सोल अंकों की बड़ी हार जिलनी पड़ी हुई मुंबाई के टीम ने वो मैक 46-30 से अपने नाम किया था लेकिन टीम ने वापसी की और अगले तीनों मैचों में जीत हासिल कर ली पहले तमिल थलाईवास को 38-30 से उसके बाद बंगाल को 36-35 से और फिर हर्याना को 42-28 से पटकनी दे दी इन मैचों के बाद आता है टीम का पांचवा मुगाबला जो तेलुगू के खिलाफ था 34-34 के स्कोर के साथ ये मैच टाई पर खत्म हुआ इसके बाद टीम ने अपनी जीत का कारवा फिर जारी किया और अगले दोनों मैचों में फिर से जीत हासिल के ली पहले पुनेरी पल्टन को 40-39 के बड़े मारजन सहराया और फिर जापूर की टीम को 38-31 से शिकस दे दी कुल मिलाकर इस टीम ने अब तक साथ मैच खेले हैं जिनमें उन्हें पांच में जीत हासिल हुई है और एक में हार इसके लावा टीम का एक मुकाबला टाई भी रहा है बुल्स की टीम अब तक 20 पॉइंट्स अपने नाम कर चुकी है दूसरी तरफ जो दूसरी टीम है उसका नाम है यूपी योध्था उनके सफर की बात करें तो उनका सफर इतना अच्छा नहीं रहा सफर की शुरुआत में ही बंगाल के खिलाफ टीम को हार मिली उसके अगले मैच में टीम ने वापसी की पटना पाइरेट्स पर 36-35 से जीत भी हासिल की तीसरे मैच में जैपूर के खिलाफ यूपी को तीन पॉइंट्स से फिर से हार का सामना करना पड़ गया चौत्य और पाच्वे मैच में टीम को टाई से ही संतोष करना पड़ा उससे ठीक एक बहले ही टीम को दबंग दिल्ली के खिलाफ 33-37 से हार का सामना करना पड़ा पहले गुझरात के खिलाफ 32-32 और फिर मुंबा के खिलाफ 28-28 से गुजरात और मुंबा के मैचों के बाद तमिल के खिलाफ टीम को फिर से हार का सामना करना पड़ा इस बार स्कोर 32-49 रहा कुल मिलाकर यूपी की टीम साथ मुकाबलों में से अब तक सिर्फ एक ही मुकाबला जीती है जबकि चार में टीम को हार का सामना करना पड़ा है इसके लावा टीम ने दो टाई मुकाबले भी खेले हैं जिसके बाद उनके नाम इस सीजन में अब तक 15 पॉइंट्स हो गए हैं इस मैच में किन घराड़ों पर नज़र रहेगी ये भी जान लेते हैं रंजीत अब तक इस सीजन के साथ मैचों में 42 पॉइंट्स अपने नाम कर चुके हैं डिफेंस की बात करें तो सबसे ज़्यादा निगाएं होंगी सौरब नंदल पर वे सीजन तगड़ा खेल खेल रहे हैं और अब तक 18 टैकल पॉइंट्स कमा चुके हैं इनके अलावा टीम के डिफेंडर अमन और महेंदर भी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं अमन 7 मैच में 14 जबकि महेंदर 6 मैचों में 12 पॉइंट्स अपने अपने नाम कर चुके हैं इस तरह से ये आज के दोनों मुकाबले और उनके खिलाडियों की बात है सूपर संडे में प्रो कबड़ी लीक का आपको पूरा मज़ा आएगा लेकिन अब तक भी आपने अगर विंजो अब डाउनलोड नहीं किया है तो उसे फटाक से डाउनलोड कर लिजे और प्रो कबड़ी लीक का पूरा मज़ा ललन टॉप पर उठाईए साथी साथ अगर आपको कबड़ी के लावा बाकी खेलों से जुड़े वीडियोज भी चाहिए तो आप हमारे चैनल ललन टॉप स्पोर्ट्स को सब्सक्राइब कर लिजे तो कि वहाँ पर सभी खेलों के वीडियोज आपको मिलते हैं हम लोग ट्विटर पर भी मौझूद हैं वहाँ आप हमें फालो कर सकते हैं हमारे फेस्बूक पेज को लाइक कर सकते हैं और आप इंस्टा पर भी हैं वहाँ भी आप हमें फालो कर सकते हैं कैमरे के पीछे थे विजे, इस स्टोरी के लिए रिसर्च की अधा हमारे साथी प्रवीन नहरा ने, मैं हूँ विपिन, शुक्रिया